दोस्तों, आज बनाए मैंने बहुत सारी सब्जियाँ और गेहूं के आटे का इस्तेमाल करके एकदम हेल्दी और टेस्टी नाश्ता। और ये जो नाश्ता है इसको बच्चों को लंच बॉक्स में पैक करके दे सकते हैं या फिर इसको आप इवनिंग स्नैक्स में भी बना के खा सकते हैं। ये जो नाश्ता है बहुत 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 ज़्यादा हेल्दी होता है।
इस
इस नाश्ते को बनाकर आप अपने बच्चों को खिलाएंगे तो बच्चे बाहर का पिज़्ज़ा खाना भूल जाएंगे।
रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल बटन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आप लोगों से मिस ना हो। तो चलिए रेसिपी को हम लोग शुरू कर लेते हैं।
सबसे पहले नाश्ते की ऊपरी लेयर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर लिया है मैंने दो कप गेहूं का आटा। आटे में डाला है मैंने आधा चम्मच नमक, साथ ही साथ डाल देंगे तीन चम्मच तेल। आप चाहे तो देसी घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से तेल को मिला देंगे और मिलाने के बाद थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे और इसका सॉफ्ट सा डो लगाएंगे। जैसा डो रोटी बनाने के लिए लगाया जाता है उसी तरीके का डो लगाना है। ये जो डो है यहाँ पर बाइंड हो गया है, तो अब मैंने इसमें एक चम्मच तेल और डाला है और तेल डालकर इसको अच्छे से गूंथ लूँगी और गूंथने के बाद इसको रख दूंगी थोड़ा सा फूलने के लिए। तो जब तक डो फूल रहा है हम स्टफिंग की तैयारी करते हैं। एक बाउल में डाली है मैंने एक कटी हुई प्याज, थोड़ी सी कटी हुई गाजर, थोड़ी सी कटी हुई शिमला मिर्च, कटी हुई पत्ता गोभी और ये मैंने 50 ग्राम पनीर लिया है, इसको कद्दूकस करके डाल दूंगी। साथ ही साथ लिया है मैंने दो क्यूब चीज़, इसको भी मैंने कद्दूकस करके ऐसे डाल दिया है। और अब डालूंगी मैं यहाँ पर चिली फ्लेक्स। ये ऑप्शनल है, अगर आपके बच्चे तीखा नहीं खाते हैं तो चिली फ्लेक्स आप स्किप कर सकते हैं। और अब डालूंगी मैं ऑरिगेनो। ये यहाँ पर जो बाहर से पिज़्ज़ा आता है ना, उसका मैंने ऑरिगेनो बचा के रखा हुआ है, वो डाल दिया है। सारी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिला दिया है। मिलाने के बाद डाला है मैंने दो चम्मच पिज़्ज़ा सॉस। ये हमारी स्टफिंग बनके तैयार हो गई है। चलिए अब हम डो चेक कर लेते हैं क्योंकि वो फूल चुका है। इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा सूखा आटा परथन के लिए। डो में से हम पोर्शन लेंगे, तो मैं जितनी बड़ी रोटी बनाती हूँ उतनी बड़ी ही मैंने यहाँ पर ये लोई तोड़ी है और इसकी हमें एकदम पतली सी रोटी बना के तैयार कर लेनी है। ये यहाँ पर हमारी रोटी बिल्कुल तैयार हो गई है। अब मैं इसके बीचों बीच रखूँगी तैयार की हुई स्टफिंग। तो स्टफिंग को मैं थोड़ा सा ऐसे स्क्वायर बना दूंगी। ये देखिए, ऐसे मैंने इसका शेप दे दिया है और चारों तरफ मैंने पानी लगा दिया है, जिससे कि जब हम इसको चिपकाएं तो आसानी से चिपक जाए।
और अब हमें ऐसे कॉर्नर को उठाकर दबा देना है और दूसरे कॉर्नर को भी उठाते हुए ऐसे दबा देंगे, यानी इसकी हमें एकदम पॉकेट सी बना लेनी है। यहाँ पर मैंने पॉकेट को अच्छे से बंद कर लिया है। अब मैं थोड़ा सा इसको ऐसे हाथ से फ्लैट कर दूंगी और फ्लैट करने के बाद अब दूसरी साइड इसमें हमें पानी लगाना है। पानी लगाने में कंजूसी ना करें, अच्छे से पानी लगाएं क्योंकि इसको हमें तवे पे चिपकाना है। पानी लगाने के बाद ये हमारी पॉकेट हो गई है तैयार। चलिए इसको हम सेक लेते हैं। तवे पे हम इसको डाल देंगे क्योंकि तवा गर्म हो चुका है। ये नीचे से जैसे ही सिक जाएगी तो इसको मैं उठाऊंगी तवे को और डायरेक्ट ही इसको गैस की फ्लेम पे सेकूंगी। तो हमें इसको तब तक सेकना है जब तक कि इसके जो ऊपर का हिस्सा है अच्छे से सिक ना जाए और इसमें चिकत्ते ना आ जाए ब्राउन ब्राउन से। ये हमारा नाश्ता बन के तैयार हो गया है। तो इसी तरीके से मैं और नाश्ता सेक के रख लूँगी। इसको निकाल के रख दूँगी एक बोर्ड पे और लगाऊंगी इसके ऊपर बटर, डालूंगी थोड़ा सा हरा धनिया और करूँगी इसके दो बराबर भाग। दोस्तों, इस पॉकेट को बनाकर आप अपने बच्चों को सुबह-सुबह लंच बॉक्स में देंगे ना तो बच्चे आपके खुश होंगे और लंच बॉक्स ख़त्म करके आएंगे। चलिए मैं आपको चेक करा देती हूँ कि स्टफिंग कैसी है। आप देख सकते हैं जो स्टफिंग है ना वो पूरी तरीके से फैली हुई है, एकदम परफेक्ट नाश्ता बनके तैयार हुआ है।